प्रेंट्ष देश्टि डिजोन में आपको च्वागत हैं जैसा कि हम लोगोंने पिछले वीडियो में लागर्थमिक डिफरेंशेशन के बारे में समझा है उसके कांस्ट्ट को समझा है तो इस वीडियो में हम लोग कुछ important questions का differentiation करेंगे logarithmic function की मदद से जैसे यह question है if sin y power x equal to k then the value of divided x what divided x की value में find करनी है और function हमारा है sin y power x जब ऐसे function मिल जाते हैं हमें कि एक variable के power में दूसरा variable आ जाए तो वहां पर हम लोग log का use करते हैं अगर इस question को हम differentiation का हम लोग differentiation करते हैं तो without log यह थोड़ा सा broad हो जाएगा तो हम लोग log का use करते हैं सबसे पहले हम बूलेंगे कि taking log on both sides जब हम दोनों तरफ log ले लेंगे तो हो जाएगा log time y power x equal to log k यह हो जाएगा अब हम जानते हैं कि log m power n equal to होता है n log m यह होता है अब हम इस identity को यहां पर यूज करते हैं तो जब यहां पर यूज करेंगे यह हो जाएगा एक्स लॉग time y equal to log k यह हो जाएगा अब हम यहां पर इसका differentiation कर सकते हैं तो जब differentiation कर देंगे तो यहां पर देखें तो दो function है एक यह है दूशरा यह वाला है इसको हम first consider कर लेते हैं इसको second consider कर लेते हैं और यहां पर हम product formula लगा देता है और product formula क्या होता है प्लस अब की बार दूसरे को छोड़ देंगे पहले का डिफ्रेंशेशन कर लेंगे एंड दें डी बाई डी एक्स लॉग के यह हो जाएगा यहां पर देखें कि फ्रंक्शन य का है और ऑपर एक्स का है तो इसे भी अंगी वाई का ऑपरेटर बनाएंगे तो एक्स हम अहां पर लिख देते हैं डी ए डी त्य waaई लोग साअइन वाई एंड यहां पर लिख देते हैं डी वाई वाई डी एक्स इस डी आइ डी जाए गया तो ढी त्योई डी नी rendering हो जायっと मैं प्लस लग sin y x का with respect to x derivative 1 होता है and equal to यहाँ पर देखें तो यह constant value है तो इसका derivative 0 हो जाएगा यहाँ पर देखें तो log sin y अगर यहाँ पर x होता है तो log x का derivative 1 by x होता है तो log sin y है तो इसका derivative हो जाएगा 1 by sin y चुँकि sin y को हमने x consider किया है इसलिए sin y का भी derivative होगा तो sin y का derivative क्या होगा cos y into cos y dy over dx plus log sin y equal to उसीर होगे यहाँ पर देखें तो cos y upon sin y यह हो जाएगा आपक कार्ट y तो x कार्ट y dy y dx is equal to इसको धर shift कर देंगा तो minus log sin y हो जाएगा and then imply that dy y dx equal to हो जाएगा minus log sin y upon x कार्ट y next question हमारे पास कह रहा है if y equal to e power x power x then find dy by dx हमको dy by dx की value find कर ली है तो हम क्या करते हैं दोनों तरफ log ले ले लेते हैं इससे easy हो जाएगा तो बूलेंगे taking log on both side जब हम log ले लेंगे तो इधर हो जाएगा log y equal to इधर हो जाएगा log e power x power x अब अगर हम इसे m consider करें और इसको इन consider करें तो log y power n हो जाता है और log y power n क्या होता है log y power n equal to होता है यह log m तो यहाँ से हमें मिल जाएगा log y equal to x power x log e base e और हम लोग जानते हैं कि log base e and e equal to होता है 1 तो इसके वह जाएगी 1 तो हमें मिल जाएगा log y equal to x power x यह हो गया अब अगर हम direct इसको differentiate करें तो हो जाएगा d y d x log y equal to d y d x x power x अब यहाँ पर देखें तो इसका तो हम लिख देंगे कि log y का होता है 1 upon y d y over d x इसका हम कर लेंगे equal to लेकिन यहाँ पर देखें तो x power x है तो इसको हम लोग direct differentiate नहीं कर सकते इसको हम अलग यहाँ पर शाल्व करते हैं यहाँ पर भी इसको भी शाल्व करने के लिए हमको log का यूज़ करना पड़ेगा तो अगर हम इसको v consider कर लें v equal to x power x तो जब दोनों तरह हम log ले लेंगे तो log v equal to हो जाएगा x log x अब अगर इसका derivative हम निकालें तो 1 over v equal to d over dv over dx equal to यहाँ पर इसमें हम लोग product formal लगाएंगे तो यहाँ पर x का अगर derivative पहले निकालते हैं इसका 1 हो जाएगा and log x को लिख देंगे वैसे ही and plus x को छोड़ेंगे log x का करेंगे तो log x का हो जाएगा 1 by x इस x से यह x cancel out यहाँ पर आपके पास बच्छे का log x और यहाँ पर बच्छे का 1 तो dv over dx की value आपको मिल जाएगी v 1 plus log x यहाँ से हमें find हो जाएगा v की value यहाँ पर थी x power x वो जाएगा x power x 1 plus log x तो यहाँ पर हमें x power x का derivative मिल गया है x power x 1 plus log x यहाँ पर लिख देते हैं x power x 1 plus log x तो यहाँ से हमको dy over dx मिल जाएगा dy over dx equal to मिल जाएगा y x power x 1 plus log x and then final answer हम लिख सकते हैं dy over dx equal to y की value question में हमको given था x power e power x power x into x power x 1 plus log x यह हमारा final answer हो जाएगा देखते हैं question में कहरा if y equal to x power x power x then find dy by dx अब यहाँ पर भी हमें dy by dx की value find करनी है तो हम दोनों तरफ log लिते हैं जब दोनों तरफ log लेंगे तो इधर हो जाएगा log y equal to इधर हो जाएगा log x power x power x अब अगर हम इसे m और इस x power x को यन consider करें तो log m power n बन जाएगा log m power n क्या होता है यन log m यह हमको मिल गया अब यहाँ से हम लोग इसको direct differentiate कर सकते हैं हम उसको differentiate करेंगे तो इधर हो जाएगा d over dx log y equal to d over dx x power x into log x यहाँ पर देखें तो log y का तो हमें मिल जाएगा 1 over y dy over dx equal to यहाँ पर product formula लगाएगे तो अगर x power x को हम छोड़ते हैं तो log x का derivative हो जाएगा 1 over x plus अब की बार large x को छोड़ेंगे और d by dx x power x का derivative निकालेंगे तो यहाँ से में मिल जाएगा 1 over y dy over dx equal to यह तो हो जाएगा x power x into x power इसको उपर ले जाएगे तो minus 1 हो जाएगा plus log x अब हमने previous question में x power x का derivative निकाला था और वो हमको मिला था x power x 1 plus log x यह हमें प्राप्थ हुआ था यहाँ से देखें तो x power अगर base equal हैं तो power add हो जाते हैं यह हो जाएगा x minus 1 plus log x into x power x यह हो जाएगा यहाँ से अगर हम दो divide by dx की value find करें तो divide by dx की value हो जाएगी y into x power x minus 1 plus x power x log x 1 plus log x यह हो जाएगा यहाँ से हम question में देखें तो y की value थी x power x power x तो यहाँ पर उस value को put कर देते हैं तो divide by dx हमें मिल जाएगा divide by dx equal to x power x power x x power x minus 1 plus x power x log x 1 plus log x यह हमारा final answer हो जाएगा तो बढ़ते हैं नहीं question की तरफ next question है if y equal to root x plus y then prove that dy by dx equal to 1 by 2y minus 1 तो यह question है और हमको यह प्रूब करना है तो सबसे पहले हम इसको y equal to x plus y to the power 1 by 2 लिख सकते हैं अब दोनों तरफ log ले ले लेते हैं जब दोनों तरफ आप log लोगे तो इधर हो जाएगा log y equal to log x plus y to the power 1 by 2 अब इसको हम यम कंसिडर करते हैं और इसको यह लोग यम पावर यम तो यह आपको मिल जाएगा 1 by 2 log x plus y अब दोनों तरफ हम differentiation कर देते हैं जब differentiate करेंगे with respect to x तो इधर log y का derivative हमें मिल जाएगा 1 over y dy by dx log y का पहले y हो जाएगा और y का x के respect में dy by by dx हो जाएगा equal to 1 by 2 as a constant है इसको total को हम x कंसिडर करेंगे तो log x का हो जाता है 1 by x यानि x plus y and फिर हम जिसको x कंसिडर करते हैं उसका से derivative निकालते हैं तो x का तो हो जाएगा 1 and plus y का हो जाएगा dy by dx यह हो गया 2 का crash multiply कर देंगे आप तो 2 पहुँच जाएगा यहाँ 2 over y dy by dx equal to 1 by x plus y का multiply करेंगे इसमें 1 में तो हो जाएगा 1 by x plus y and plus 1 by x plus y into dy by dx यह हो जाएगा अब dy by dx काटर में यहाँ भी है और यहाँ भी है दोनों को एक तरफ shift कर लेते हैं जब इस value को इधर लेकर आएगे तो यह plus माइनस हो जाएगा तो हमें मिल जाएगा 2 upon y dy by dx minus 1 upon x plus y dy by dx equal to 1 upon x plus y यह हो गया अब देखें तो dy by dx common है तो common ले लेते हैं dy by dx को common कर लिया तो यहाँ बस गया 2 upon y minus यहाँ हो गया 1 upon x plus y एग इधर हो गया 1 upon x plus y अब इन दोनों का LCM लिका लेंगे तो हो जाएगा dy by dx LCM हो गया y into x plus y and 2 का crash multiply करेंगे ती हो जाएगा 2x plus 2y and minus y इसका 1 में हो जाएगा equal to 1 upon x plus y यहाँ x plus y और यह x plus y कैंसल हो जाएगे तो हमें next step मिल जाएगा dy upon dx 2x plus 2y minus y तो क्योल y बचेगा upon y equal to 1 इधर क्योल 1 बचेगा अब dy by dx की value यहाँ से निकालें तो हमें मिल जाएगा dy by dx equal to यह बचेगे तो यह हो जाएगा y upon 2x plus y अब यहाँ question में हम देखें तो हमें proof करना था dy by dx equal to 1 by 2y minus 1 और हमारे पास आया क्या है dy by dx equal to 1 dy by dx equal to y by 2x plus y तो यहाँ पर 1 होना चाहिए और यहाँ पर 2y minus 1 तो थोड़ा सा यहाँ पर starting question देखें तो y equal to लिखा x plus y power 1 by 2 दोना तरफ अगर square कर दें तो इधर हो जाएगा y square equal to इधर का 1 by 2 cancel हो जाएगा तो मिलेगा हमें x plus y question में हमें यहाँ पर x नहीं चाहिए यहाँ से अगर हम x की value find करें तो x की value हमें मिलेगी x equal to y square minus 1 और यहाँ से अगर हम x की value find करें तो y y minus 1 मिल जाएगा तो x की value यहाँ पर shift कर देते हैं तो हमें मिल जाएगा y upon 2 x की value है y y minus 1 and plus y जो हो गया अब देखें तो y यहाँ भी है y यहाँ भी है इस term में भी y है y को common कर लेंगे तो हो जाएगा y upon y common हो गया तो यह y निकल गया 2 का multiply करेंगे y में तो हो जाएगा 2y and 2 का multiply करेंगे minus 1 में तो हो जाएगा minus 2 and यहाँ से y निकल गया तो plus 1 इस y से यह y cancel out अब यहाँ से हमें मिल जाएगा dy by dx equal to 1 upon 2y and minus 2 plus 1 minus यह हो गया हमारा final result बढ़ते हैं next question की तरफ question है if x power y equal to e power x minus y then prove that divide by dx equal to log x by 1 plus log x का whole square तो यह हमारा given question है सबसे पहले हम दोनों तरफ log ले लेते हैं जब आप दोनों तरफ log लेंगे तो यह हो जाएगा log x to the power y equal to log e power x minus y अब यहां से हमें मिल जाएगा यहां पावर y यह हो जाएगा y log x equal to यहां पर इसको y consider करें इसको यह तो ही हो जाएगा x minus y log e base e यह हो जाएगा हम अच्छी तरह जानते हैं कि log e base e 1 होता है तो इसकी value 1 हो जाएगी तो हमें मिल जाएगा y log x equal to x minus y यह मिल गया अब हमें इसका derivative निकालना है दोनों तरफ हम differentiation कर देंगे with respect to x तो यहां पर product formula लगेगा तो अगर y को छोड़ देते हैं x का करते हैं तो हो जाएगा log x का 1 by x plus अब की बार log x को छोड़ेंगे और y का करेंगे तो हो जाएगा dy by dx equal to x का करेंगे तो 1 हो जाएगा and y का करेंगे तो dy by dx हो जाएगा यह हो गया dy by dx के टर्म को एक तरफ शिप करते हैं तो यह minus dy by dx को इधर लाएगे और इस वाले टर्म को उधर ले जाते हैं तो यह मिल जाएगा हमें log x dy by dx यह इधर आएगा तो plus dy by dx equal to one already है और y by dx उधर जाएगा तो minus y by x हो जाएगा यहां पर dy by dx को कामन कर लेते हैं तो dy by dx हो गया कामन तो हमारे पास यहां पर बचा one and one plus log x equal to यहां से crash multiply करेंगे x minus y upon x हो जाएगा next step हमें मिलेगा dy by dx equal to x minus y upon x and one plus log x इधर आएगा तो multiply करेंगा इसमें तो one plus log x हम dy by dx की value find कर चुके हैं लेकिन अब देखते हैं हमें proof क्या करना था proof करना है dy by dx equal to log x by one plus log x का whole square यहां पर देखते हैं यहां पर देखते हैं y log x equal to x minus y यहां यहां पूट कर देते हैं तो मिल जाएगा हमें dy by dx equal to x minus y की place पर y log x upon x one plus log x यह हो जाएगा अब यहां पर देखिए जो हमें proof करना था उसमें ना तो y चाहिए ना ही x चाहिए यहां जलते हैं फिर से अगर हम x की value find करें यहां से x की value हमें मिलेगी x equal to y log x और minus y उधर जाएगा तो plus हो जाएगा तो यहां से हमें मिल जाएगा x की value x equal to y one plus log x यहां पर जो हमको x की value मिली है यहां पर put कर देते हैं जब put करेंगे तो क्या मिलेगा हमें dy by dx equal to y log x over x की place पर y one plus log x and one plus log x already था यहां y से y cancel हो गया और हमें मिल गया dy by dx equal to यहां log x upon one plus log x one plus log x one plus log x of one square यह question proof हो गया बढ़ते हैं next question की तरफ और next question है if x power a into y power b equal to x plus y whole power a plus b proof that dy by dx equal to y y x तो मैं dy by dx की value y y x prove करनी है तो हमारे जो question है इसमें भी हमको log लेना पड़ेगा जब आप log लेंगे तो ही हो जाएगा log x power a into y power b equal to log x plus y power a plus b अब यहां पर इसको हम x power a को y consider करते हैं y power b को y n log y into y अब यहां पर देखें तो यह पर देखें अब यहां पर हमें जाएगा a log x प्लस b log y का हो जाएगा and y का हो जाएगा dy over dx यह हो क्या अब यहां से देखें dy by dx यहां पर इसका multiply कर लेते हैं अंदर तो मिल जाएगा हमें a by x plus b by y dy by dx equal to multiply करेंगे one में तो यह हो जाएगा a plus b upon x plus y and plus इसका जो multiply करेंगे x में तो a plus b upon x plus y and dy by dx dy by dx यहां पर, dyy by dx जोनों को एक तरफ शिफ्ट करते हैं बाकी value को एक तरफ शिफ्ट करते हैं क्योंकि हम यह dy by dx के value find कर भे हैं तो यह हो जाएगा B over y dy by dx यह इधर आएगा तो minus हो जाएगा minus a plus b upon x plus y dy over dx एक्वेल टू a प्लस b ओवर x प्लस y और a y x को इधर शुप्ट करेंगे तो माइनस a y x यह हो जाएगा यहाँ पर देखें तो diva by dx common है common ले लेते हैं तो diva by dx हो गया common यहाँ पर पच गया प्लस b ओवर y एन माइनस a प्लस b ओपॉन x प्लस y इक्वेल टू इन दोनों का lcm अगर find करें तो lcm हो जाएगा x x प्लस y और crash multiply कर देंगे तो हो जाएगा a x प्लस b x माइनस यहाँ पर इसका crash multiply करेंगे तो हो जाएगा a x माइनस a y यह हो गया अब यहाँ पर देखें तो a x positive है और x negative है यह cancel हो जाएगा इधर भी दोनों का lcm ले लेते हैं तो हमें मिल जाएगा dy over dx दोनों का lcm लेंगे तो y x प्लस y और crash multiply करेंगे तो हो जाएगा b x प्लस b y माइनस a y और माइनस b y b y positive है और b y negative cancel हो गया equal to उपर यहाँ बचा है b x माइनस a y upon x x प्लस y a y अब यहाँ पर देखें तो x प्लस y और x प्लस y cancel out next step देखते हैं क्या मिलेगा हमें इधर है dy by dx dy by dx b x माइनस a y b x माइनस a y upon यहाँ पर y बचा है equal to यहाँ पर b x माइनस a y upon x अब यह b x माइनस a y और b x माइनस a y तो cancel हो जाएंगे और यह y यहाँ पर जाएगा तो हमें final value मिल जाएगी dy over dx equal to y y x यह हमें प्रूफ करना था तो बड़के ने बेस्ट क्वेश्चन की तरब given question इसका हम y मान लेते हैं हमने इसको लिख लिए y equal to e x square into tan inverse x upon root 1 plus x square यह लिख लिए अब यहाँ पर देखें तो उपर e x square into tan inverse x है उपर multiply का sign लेगा है फिर divide है फिर root है तो ऐसे question को हम लोग log की help से बहुत easily sharp कर सकते हैं तो सबसे पहले दोनों तरफ हम log ले लेते हैं जब दोनों तरफ log ले लेंगे तो हो जाएगा यह log y equal to log e x square into tan inverse x upon root 1 plus x square यह हो जाएगा अब उपर जो दिया गे रहा है e x square into tan inverse x इसको हम यहाँ consider कर लेते हैं और root 1 plus x square को यहाँ तो log y by y हो जाएगा यह तो हमें मिल जाएगा log y equal to log e x square into tan inverse x minus log log root 1 plus x square log y by y होता है log y minus log n अब यहाँ पर देखें तो into है नहीं इसको अगर हम यम माल ले और इसको यन माल ले तो log y into y है तो इससे हम लिख सकते हैं log log e x square plus log tan inverse x यह हो गया log y into y लगा दिया minus root को हम पावर 1 by 2 लिख सकते हैं तो पावर में 1 by 2 चला गया log 1 plus x square पावर 1 by 2 यह हो गया अगला step हमें मिल जाएगा log y equal to अब इसको हम y consider करें इसको इसको हम y consider करें और इसको n consider करें log y यह हो जाएगा yn log m base e है plus log tan inverse x minus इसको y m मान लें और उन वाइट पूको y log ym power ym तो हो जाएगा yn log ym 1 plus x यह हो गया अच्छा यहां पर log e base e तो इसकी value 1 हो जाएगी यह हम जानते हैं तो यहां से यह हो जाएगा log y equal to यहां के ओल बच्चेगा x square क्योंकि लाग की base e 1 होता है प्लस x square का हो जाएगा 2x प्लस और 10 inverse x को अगर हम x माल लें तो log x का होता 1 by x यह नि 1 by 10 inverse x हो गया into जिसको हमने x कंसिडर किया उसका फिर से हम differentiation करेंगे x के respect में minus 1 by 2 इसको हम total को x कंसिडर करें तो log x log x होता 1 by x 1 by 1 plus x square और जिसको हमने x कंसिडर किया है उसका फिर से हम लोग differentiation कर देंगे यह कचे respect में तो यह हो गया अब यहां से अगला step में मिल जाएगा 1 upon y dy over dx equal to 2x plus 1 by 10 inverse x और 10 inverse x का derivative होता है 1 by 1 plus x square minus 1 by 2 into 1 by 1 plus x square और और यहां पर 1 का तो 0 हो जाएगा and plus x square का हो जाएगा 2x तो अगला step में dy by dx इस 2 से यह 2 cancel हो जाएगा तो अगला step में जाएगा हमें dy by dx इस y को उदस्चित करेगे तो y multiply कर देगा 2x plus 1y इसको पहले रिख लेते हैं and 10 inverse x minus यहां ओपर के ओल x बचा x upon 1 plus x square यह हो गया अब यहां से देखें तो y की value उने स्टार्टिंग में consider किये थी y upon e power x square into 10 inverse x by root 1 plus x square तो y की place पर यह value रख देते हैं तो मैं final answer मिल जाएगा dy by dx equal to e x square into 10 inverse x upon root 1 plus x square into 2x plus 1 by 1 plus x square 10 inverse x minus x by 1 plus x square this is my required answer बढ़ते हैं इस question की तरफ if y equal to root x minus x minus b upon x minus x minus d then find divide by dx तो हमको derivative निकालना है इस given function का with respect to x तो सबसे पहले हम इसको हम इसा लिख सकते हैं y equal to x minus a x minus b upon x minus c x minus d power 1 by 2 इस total x minus d x minus d power 1 by 2 इस total को यम consider करें तो log यम power n हो जाएगा यह तो यहां से हमको अगला इस step मिल जाएगा log y equal to यह आजया जाएगा 1 by 2 तो हमें मिल जाएगा log x minus a x minus b upon x minus c x minus d यह हो गया है इसको हम यम और इसको total को यम मान सकते हैं तो log यम बट यम हो जाएगा तो यह होता है log यम minus log n यह हो जाएगा अब इसको हम यम मानें इसको यम इसको यम मान लें इसको यम तो हो जाएगा log m into log n log m into n तो यहाँ से हम इसे लिख सकते हैं 1 by 2 log m plus log n यहीं log x minus a plus log x minus b n minus इसमें भी वह इसको कर देंगे तो log x minus c plus log x minus d यहाँ plus लगेगा लेकिन यह minus है तो इसको minus कर देंगा यह हो गया अब हम इसको differentiate कर सकते हैं with respect to x तो जब differentiation करेंगे तो log y का हो जाएगा 1 by y d y by d x equal to 1 by 2 है रहेगा इसको अगर हम x मान लें तो log x का होता 1 by x तो यह हो जाएगा 1 by x really 1 by x minus a और जिसको हमले x मान पुसका फिर से करेंगे तो x का हो जाएगा 1 and a का हो जाएगा 0 तो यह ऐसे रहेगा plus यहाँ भी करेंगे तो सेम आएगा x minus b x का 1 हुजएगा b का 0 हो जाएगा minus यहाँ पर भी हो जाएगा x minus c और यहाँ पर भूजाएगा x-d यह हो गया अब यहाँ पर जो y x को इधर shift कर देते हैं तो जो y को इधर shift करेंगे तो हो जाएगा dy by dx equal to y by 2 1 by x minus a x minus b y को इधर shift करेंगे तो जो y by dx equal to y by 2 1 by x minus a minus 1 by x minus b minus जब y को इधर shift करेंगे तो जाएगा dy by dx equal to y by 2 1 by x minus a minus 1 by x minus b यहां पर देखें तो question में y की value यह थी तो हम पुना y की place पर यह value फूट कर देंगे और हमारा answer हो जाएगा dy by dx equal to y की value है x minus a x minus b upon x minus c x minus t और 1 by 2 को आगे लिख देते हैं हो जाएगा 1 by x minus a 1 by x minus b 1 by x minus c 1 by x minus d यह हो जाएगा हमारा required तो बढ़ते हैं नेस question की दरफ find the differential coefficient of x root 1 plus x by 1 plus c square power 3y2 with respect to x तो मैं इस function का या इस value का हमको derivative निकालना है with respect to x तो सबसे पहले हम इसको y माल लेते हैं तो y equal to हो जाएगा x root 1 plus x by 1 plus x square power 3y2 अब दोनों तरफ हम लाग लेते हैं जब दोनों तरफ लाग लेंगे तो हो जाएगा log y equal to log x root 1 plus x upon 1 plus x square power 3y2 यह हो जाएगा log x root 1 plus x minus log 1 plus x square power 3y2 यह हो जाएगा अब यहाँ पर देखें इसको y माल ले और इस total को y माल ले तो log m into n log m plus log m और इसको m माल ले और इसको n तो log m power n यह log m अगला इस्टेफ में जाएगा log y equal to log x plus log root 1 plus x minus 3y2 log 1 plus x square यह हो जाएगा यह हो जाएगा यह हो जाएगा इस रूट को हम पावर 1 by 2 भी लिख सकते हैं तो अगला इस्टेफ हमें मिलेगा log y equal to log x plus log 1 plus x power 1 by 2 minus 3y2 log 1 plus x square यह हो गया अब इसको में यह माने इसको जाएगा यह हो जाएगा log y equal to log x plus 1 by 2 log 1 plus x minus 3y2 log 1 plus x square तो हमने इस value को simple form में लग लिख लिया अब यहां से हम इसको differentiate कर सकते हैं जब x के साफ़ेश आपन करेंगे तो log y का हो जाएगा 1 upon y dyy dx log x का हो जाएगा 1 by x plus 1y2 into इस total को x मानने तो log x का हो जाएगा 1 by x तो यह हो जाएगा 1 by 1 plus x और फिर से जिसको हम x मानते हैं उसका फिर से करते हैं तो log 1 plus x का तो हो जाएगा 1 by 1 plus x और 1 plus x का करेंगे तो 1 का 0 हो जाएगा और x का 1 हो जाएगा माइनस 3y2 इस टोटल को भी x मान लें तो log x होता 1 by x एनि 1 by 1 plus x square और फिर से जिसको x माने उसका करेंगे तो 1 का 0 और x square का 2x हो जाएगा इस 2 से यह वारप कैंसल हो जाएगा और हमें मिल जाएगा dy by dx equal to इस y को दर shift कर देंगे तो y 1 by x plus 1 by 2 multiply हो जाएगा 1 plus x माइनस यह हो जाएगा 3 into x upon 1 plus x square यहाँ पर देखें तो y के value क्या है x root 1 plus x by 1 plus x square whole power 3 by 2 तो यह value यहाँ पर shift कर देंगे तो हो जाएगा dy over dx equal to x root 1 plus x by 1 plus x square whole power 3 by 2 1 by x plus 1 by 2 1 plus x minus 3 x by 1 plus x square यह हो जाएगा यह हो जाएगा हमारा final answer पढ़ते हैं इस question की तरफ अब यह question है कहरा है x power y plus y power x equal to a power b then find the value of dy over dx हमको dy over dx value find करने है तो अगर इस question को देखें तो यहाँ पर एक variable के power में दूसरा variable है फिर प्लस लगा हुआ है और variable के power में variable लिखा हुआ है तो हम लोग यहाँ पर direct इस पर log operate नहीं कर सकते है अगर हम लोग direct log ले ले लेंगे यह बन जाएगा आपका log y plus y जैसा और हम लोग log y plus y में फार्मॉला नहीं जानते है हम लोग यह तो जानते हैं log y power y लो log y into y लो log y लो हम लोग log y प्लस y लो log y minus y जैसा फर्मॉला नहीं जानते हैं तो ऐसे question को solve करते हैं हम लोग अलग-अलग इसको माल लेते हैं तो हमने x power y को मानिया u और y power x को मानिया v यहाँ पर हो जाएगा u और यहाँ पर हो जाएगा v तो u plus v equal to a power v दोनों तरफ हम लोग x के साब पेच इसका differentiation कर देंगे यह हो जाएगा d y dx plus d y dx equal to d y dx a power v a power v तो यह constant है क्योंकि ना तो इसके पास x है ना तो इसके पास y है तो इसका derivative 0 हो जाएगा तो d y dx plus d y dx equal to 0 हो गया अब इसको हम जी equation first consider कर लिया अब क्या करेंगे d y dx की value निकालते हैं और लाग का equation first में put कर देंगे तो हमको इस function का d y dx मिल जाएगा तो start करते हैं u equal to x power y तो u equal to x power y दोना दरफ हमें log ले लिया यह होगा log u equal to log x power y अब इसको यम मानी इसको यहन तो log y power y है तो यह हो जाएगा आपका log u equal to y log x अब यहां पर देखें तो y into log x है तो यहां पर जब इसका derivative निकालेंगे और differentiation करेंगे यहां पर product farmer लगेगा लगा देते हैं product farmer log u का तो हो जाएगा 1 by u du by dx यहां पर अगर हम लोग y को छोड़ देते हैं और log x का करते हैं तो log x का होता 1 by x यहां जाएगा y by x फिर प्लस लगाएंगे अब की बार log x को छोड़ेंगे और y का करेंगे तो y का करेंगे तो हो जाएगा dy by dx यह हो गया dy by dx क्या हो जाएगा dy by dx एकुल to u उधर शुक्त करेंगे तो हो जाएगा U y by x plus log x into dy by dx U की value है x power y यहांपर put कर देते हैं तो कुछ हैगा du by dx equal to x power y y y x plus log x into dy by dx यह हो गया अब x power y का अंदर multiply कर देते हैं जब अंदर multiply कर देंगे तो यह हो जाएगा dy by dx du by dx equal to x power y into y y x plus x power y into log x into dy by dx यह हो गया इस x को हम जब उपर ले जाएगा तो x power minus 1 हो जाएगा तो इसे हम लेख सकते हैं x power y into y into x power minus 1 plus x power y log x into dy by dx यह हो गया यहां पर देकितो बेस अगर इक्वाल हो जटा तो power add हो जाएगा तो यह हो जाएगा आपका y into x power y minus 1 plus x power y log x into dy by dx यह value है आपकी dy by dx की यहां से हमने dy by dx निकाल लिया similarly हम लोग dy by dx भी निकालेंगे तो यह आप निकाल सकते हैं similarly dy by dx जब हम निकालेंगे तो dy by dx की value आएगी x y power x minus 1 into dy by dx plus y power x log y जैसे हमने u की value निकाली है dy by dx जैसे हमने निकाला है जैसे हमने dy by dx निकाला है वैसे dy by dx भी निकालेंगे सबसे पहले दोने तरफ log लेंगे फिर product formula से इसका differentiation कर देंगे तो बहुत easily आ जाएगा अब dy by dx और dy by dx की value equation first में पूट करते हैं बोलेंगे therefore from equation first we get क्या मिल जाएगा हमें dy by dx की value हमने find की है वो है y into x power y minus 1 plus x power y log x into dy by dx plus dy by dx की value x y power x minus 1 dy by dx plus y power x log y equal to 0 तो यहां से हम लोग आप यहां भी डिवाख डियाख से यहां भी डिवाख डियाख से इन दोनों में दोनों डिवाख डियाख कामन हैं और बाकिशु जितने भी टर्म हम उदाश्ट कर देंडें को कामन कर लिया तो दो डियमाय डिय parallels कमॉन हो घाल तलो यह अंदर बचा एकस पावर वाई लाग ऐकस प्लस एकसवाई पावर एकसभर एक्स माइनस वन इक्वाल टू है यह अधर जाएगा तो निगेटिव हो जाएगा निगेटिव Y पावर equal to minus time y power x log y minus y x power minus 1 upon यह इदर multiply कर रहा तो तो divide करेगा x power y log x plus x y power x minus 1 हम इसे ऐसा भी लिख सकते हैं divide by dx equal to minus common कर लिया तो हो गया y power x log y plus minus common हो गया है तो plus हो जाएगा y minus 1 upon x power y log x plus x y power x minus 1 this is my required answer दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें शेयर करें साथी शाथ अपना सुझाओ जरूर दे जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर ले जिससे आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें अपना बहुत मुली समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपका दिन शुवरू तैंक्यो फर वाचिंग तैंक्यो बेरी मैच झाले झाले आपका बहुत मिलती बहुत मैच झाले आपका बहुत मिलती रहें